Hello and welcome students, welcome to Pharmaveda Gyan. तो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर में जो है नई वैकेंसी आई है, एनएचएम के अंतर्गत ये वैकेंसी रहने वाली है। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट जानेंगे कि किस तरीके से आप लोग फॉर्म फिल कर पाएंगे, क्या eligibility क्राइटेरिया रहने वाला है, किस तरीके से आप लोगों को जो है आरक्षण मिलेगा। तो पूरी डिटेल पर हम बात करेंगे। काफ़ी आप लोगों के डाउट हैं तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं टोटल पोस्टों की अगर हम बात करें तो पाँच साढ़े पाँच हज़ार पोस्टें इसमें रहने वाली हैं और जनरल कैंडिडेट्स की भी इसमें काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं, बाईस सौ से करीब करीब पोस्टें हैं। पाँच सौ पचास आपकी ई डब्ल्यू एस की है, वन फोर एट सिक्स जो है आपकी ओ बी सी कैंडिडेट्स की है, वन वन फाइव सेवन जो है आपकी एस सी एस टी कैंडिडेट्स की एक सौ दस पोस्टें हैं और हॉरिजेंटल जो रहता है आपका फिजिकल हैंडीकैप, ठीक है, विकलांग मतलब कैंडिडेट्स के लिए भी इसमें आपकी पोस्टें रहने वाली हैं, ठीक है। तो सभी लोगों के लिए पोस्ट हैं, तो आप लोग जो है ये फॉर्म भर सकते हैं। सबसे अच्छी बात ये है कि ये जो फॉर्म है ये निःशुल्क रहने वाले हैं। तो हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप एनएचएम में कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की जो पोस्ट है उसके लिए फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, ठीक है। तो ये आपकी जो पोस्ट रहने वाली है ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे आपकी पोस्ट रहेगी। आवेदन जो है आपको स्टार्ट हो चुके हैं, ऑनलाइन आवेदन आपको कर लेने हैं। बीस अप्रैल, ठीक है, बीस जुलाई से जो है आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं और नौ अगस्त तक जो है आपके आवेदन चलेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होंगी, तो इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद सीधे बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आपका जो है सीबीटी मोड में इसका एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है। तो आपको इसमें अगर आपने कहीं ड्यूटी करी है, ठीक है, अगर आपने छः महीने का कहीं ड्यूटी करी है तो आपको पाँच परसेंट एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। दस परसेंट जब आपने एक साल का कहीं गवर्नमेंट या गवर्नमेंट संस्थान में, ठीक है, काम करा है, सपोज़ आपने C S C P S C centre में अगर आपने काम करा है, पंद्रह परसेंट जो आपने one year and six month अगर आपने काम करा है तो, ठीक है, कोरोना काल में जिसने काम करा है तो उनको ये छूट मिलेगी। मिनिमम क्वालिफिकेशन अगर आपको देखें तो इसमें आपकी तैंतीस परसेंट होनी चाहिए जब आपका एग्ज़ाम होगा सीबीटी मोड, और तैंतीस परसेंट आपका जो है तीस परसेंट आपका ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए, एससी एसटी फिजिकल हैंडीकैप्स के लिए चौबीस परसेंट मार्क्स अनिवार्य रहेंगे। सबसे मेन चीज़ जो है ये आप देख सकते हैं minimum eligibility criteria and reservation, ठीक है। तो ये जो क्वालिफिकेशन है इसमें मांगी गई है जनरल nursing एंड मिडवाइफ, ठीक है, तो Gnm इसमें मांगा गया है। और चीज़ भी है बीएससी nursing, ठीक है, अगर आपने बीएससी nursing करी है और पोस्ट बीएससी nursing, तो ये चीज़ें करना आपका अनिवार्य है। काफ़ी लोग पूछेंगे क्या anm वाले कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें जो है ऐसा लिखा नहीं है, तो आप लोग शायद से इसमें जो है अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो GNM candidates, BSc nursing candidates, आपकी जो आयु सीमा है वो पैंतीस वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है, तो पैंतीस वर्ष से कम होनी चाहिए और बीस जुलाई से बीस जुलाई में जो है आपकी पैंतीस वर्ष से आयु सीमा कम होनी चाहिए। ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। साथ में सबसे मेन चीज़ है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो रिन्यू होना चाहिए, एक्सपायर नहीं होना चाहिए जब आप फॉर्म फिल करेंगे उस तारीख तक। और साथ में जो है आपका यूपी का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। काफ़ी लोग कहेंगे कि अगर हम उत्तराखंड के हैं, बिहार के हैं, क्या इसमें अप्लाई कर सकते हैं? तो आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते। अगर कोई वैकेंसी आपके राज्य में आएगी तो हम आपका अपडेट दे देंगे। तो चैनल के साथ आप ज़रूर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि सैलरी किस तरीके से रहने वाली है। तो इसमें अभी पैंतीस हज़ार जो है आपकी सैलरी रहेगी, पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो उसके बाद कटने के बाद जो है आपका बीस हज़ार आपके जो है हाथ में रहेगी। तो ये चीज़ें आपकी बात की बात है। ठीक है, तो सबसे मेन जो रहता है आपका जो है जॉब लग जानी चाहिए। ऑनलाइन जो आप फॉर्म फिल करेंगे तो किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है, क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी, इसकी हम प्रोसेस आपको बताएंगे। तो किस तरीके से आपका एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा उस पर हम पहले बात कर लेते हैं। जो एग्ज़ाम रहेगा आपका सौ नंबर का एग्ज़ाम रहने वाला है। ठीक है, तो सौ नंबर का आपका एग्ज़ाम रहेगा जिसमें कि नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। ठीक है, तो नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली और जिसमें कि एग्ज़ाम आपका दो सेट होंगे, जिसमें कि अस्सी नंबर का जो रहेगा आपका प्रोफेशनल नॉलेज, मतलब आपका जो है nursing से ही संबंधित पूछा जाएगा, और जो बीस नंबर का रहेगा वो आपका जनरल एप्टीट्यूड। ठीक है, तो general aptitude, general awareness, basic computer knowledge. तो इसकी हम अच्छे से आपके लिए क्वेश्चन पेपर बनाएंगे, किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, syllabus किस तरीके का रहने वाला है। तो चैनल को आप लोग ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप लोग जो हैं अच्छे से अपनी तैयारी कर पाएंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आप देख लीजिएगा, इसमें कोई ज़्यादा खास है नहीं। ये किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है उस पर हम बात करते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होंगी। अब सीधे बात कर लेते हैं कि किस तरीके से एज लिमिट रहने वाली है। आयु सीमा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप जनरल कैंडिडेट्स हैं तो आपको 35 वर्ष तक अगर आपकी अधिकतम एज है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, और न्यूनतम एज इसमें कुछ भी नहीं है, मतलब आपकी 35 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आयु सीमा। इसी तरीके से ओबीसी को तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, मतलब आप 35 में अगर तीन जोड़ देंगे तो आपको ओबीसी के लिए रिलैक्सेशन मिलेगा, तो आपके पास कार्ड होना चाहिए। ठीक है, उसी तरीके से एससी एसटी को पाँच साल का और फिजिकल हैंडीकेप इनको भी जो है पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। नहीं, फिजिकल हैंडीकेप्स के लिए अलग जो है क्राइटेरिया बनाया गया है। फिजिकल हैंडीकेप्स को आपको दस साल का, अगर आप ओबीसी और फिजिकल हैंडीकेप हैं तो तेरह साल का, अगर आप एससी एसटी हैं तो पंद्रह साल का जो है आपको आयु सीमा में छूट मिलेगी। ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई। इसके बाद syllabus, ठीक है, सबसे मेन चीज़ जो रहने वाली वो syllabus रहने वाला है, किस तरीके से आपको नोट्स तैयार करने। हम आपको हैंड रिटन नोट्स भी देंगे, तो आप लोग बस कमेंट में बता दीजिए कि आपको किस तरीके के नोट्स चाहिए। पार्ट वन जो है ये जो चीज़ रहेगी ये आपका अस्सी नंबर का रहने वाला है। ठीक है, तो इसमें आपका जो है nursing संबंधित प्रश्न आएंगे, community health nursing, child health nursing, medical surgery nursing, ठीक है, health education and communication skills and environment hygiene, mental health nursing, nutrition, first aid, basic anatomy and physiology, administration and ward management. ठीक है, तो इतने टॉपिक जो है आपके अस्सी नंबर के अंदर कवर होंगे। ठीक है, तो अब देख लेते हैं पार्ट सेकंड, जिसमें कि आपका पूछा जाएगा general aptitude, reasoning, general awareness, basic computer knowledge. ठीक है, तो ये चीज़ें रहने वाली है। फीस आपको मैं पहले ही बता दूं कि फ़ीस इसकी कुछ भी नहीं रहने, मतलब ये निःशुल्क रहेगा। दूसरी चीज़ अब देख लेते हैं आपको फॉर्म किस तरीके से फिल कर लेना है। तो ये जो है आपको फॉर्म ऑनलाइन माध्यम से आपको अप्लाई करने लेना है, जो कि इंग्लिश में ही रहेगा। तो इस पर हम स्पष्ट वीडियो आपके लिए बनाएंगे कि किस तरीके से आपको फॉर्म फिल कर लेना है। तो ये सारी चीज़ें होंगी। Instruction for regarding upload documents. तो डॉक्यूमेंट्स आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर, आपकी high school, inter, final marksheet of BSc, A GNM, ठीक है, ये चीज़ें होनी चाहिए। आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आपका रिन्यू होना चाहिए, नया रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। वैलिड कोविड एक्सपीरियंस, अगर आपने कहीं कोविड काल में काम करा है तो वो भी चीज़ आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। तो कोविड काल में इसमें ये भी नहीं लिखा है कि कहाँ पे जो है आपका गवर्नमेंट है या प्राइवेट अगर आपने कराया है तो वो चीज़ भी चल जाएगी। तो एक बार आप लोग इस वेबसाइट का जो Notification है उसको अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी, आपको किस तरीके से फॉर्म फिलअप कर लेना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब बात कर लेते हैं एग्ज़ाम आपके कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट में रहेगा, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट आप देख सकते हैं, ये आपका एग्ज़ाम यूपी में रहने वाला है और टोटल डिस्ट्रिक्ट देख सकते हैं किन किन डिस्ट्रिक्टों में आप दे सकते हैं। पिझहत्तर डिस्ट्रिक्ट हैं, तो आप लोग सभी जगह जो है आपके डिस्ट्रिक्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम सेंटर भी आप देख सकते हैं हर एक डिस्ट्रिक्ट में कितने सारे एग्ज़ाम सेंटर हैं और कितनी वैकेंसियाँ हैं, ठीक है। तो वैकेंसी आप देख सकते हैं कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट में रहने वाली है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपकी कहाँ पे हैं देख सकते हैं आप, ठीक है। ये वैकेंसीज़ का बायो डाटा है, ठीक है। बरेली में भी पैंसठ वैकेंसी हैं। इस तरीके से मुरादाबाद हो गया आपका, पीलीभीत हो गया, ठीक है, प्रयागराज हो गया, रामपुर हो गया। तो ये जो है आपकी वैकेंसी है, तो इनको आप लोग जो है अच्छे से देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करते हैं कि किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म फिल करना है, ठीक है। तो अभी आप लोग जो है अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए, अभी काफ़ी समय है आपके पास, क्योंकि लास्ट डेट आपको किस दिन फॉर्म फिल करना है, आठ जो रहने वाला है अगस्त, ठीक है, आठ अगस्त तक आपको जो है फॉर्म फिल कर लेना होगा, ठीक है। तो इसका अपडेट मैं आपको दे दूंगा। तो नेक्स्ट वीडियो जो यहाँ पे आएगी तो उसमें आपको क्लिक कर लेना होगा और उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आप लोग अपने मोबाइल से किस तरीके से फॉर्म फिल कर पाएंगे। कोई भी अन्य जानकारी चाहिए होगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। syllabus के लिए हम जल्दी आपके लिए टेस्ट सीरीज़ निकालने वाले हैं, तो चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।